ssc से जुड़ी हुई सारी न्यूज़ और फ्री ऑनलाइन कोचिंग के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचने के लिए।
तो एक बार फिर स्वागत है ssc माइंडसेट में उन सभी का जो ssc की तैयारी में कूद रहे हैं या कूदने वाले हैं। सबको मेरा नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तो आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी मिथ्स या फिर ऐसी अंधविश्वासों की जो स्टूडेंट्स ने बना लिए हैं ssc CGL के एग्ज़ाम के लिए। कई सारे हैं, जैसे कि यार मैं गांव में रहता हूँ, मैं हिंदी मीडियम से हूँ, मैंने मैथ नहीं पढ़ी, ठीक है, बीटेक वाले भी हैं इसमें, कट ऑफ इतनी ज़्यादा है, वगैरह वगैरह। कई सारी मिथ्स हैं, उन सब के बारे में बात करेंगे हम, ठीक है। और मोटिवेट करने की कोशिश करूँगा लोगों को कि यार लोगों को थोड़ा भरोसा मिले, अपने आप पर भरोसा है कि यार मैं कर सकता हूँ, ठीक है। क्योंकि लोगों को यही भरोसा नहीं होता कि यार अगर मैं नहीं कर पाया तो, वो ये सोचते हैं, ठीक है। तो यार ये नहीं मन में आना चाहिए कि मैं नहीं कर पाया तो, ठीक है, क्यों नहीं कर पाऊँगा, बिल्कुल करूँगा, ये सोचो, ठीक है। तो बस उसी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहला जो मिथ है वो क्या कह रहा है कि a Hindi medium student can't compete with the English medium student, ठीक है। तो वो ये कह रहे हैं कि हिंदी मीडियम का स्टूडेंट कम्पीट नहीं कर सकता इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो जैसे आप कभी एक्स किसी कोचिंग में जाएंगे, ठीक है, या फिर कहीं भी देखेंगे तो हर कोई आपसे बोलेगा कि यार इंग्लिश मीडियम वालों के आगे कम्पीट कैसे कर पाएंगे, ssc बैंक उनके लिए, उन्हीं के लिए बनाए, हमारे लिए नहीं बनाए, ठीक है। और कभी आप अपने किसी बड़े एस्पिरेंट से पूछना जो आपसे सीनियर है या वो तैयारी कर रहा है, तो वो हमेशा आपको डीमोटिवेट करेगा इंग्लिश और हिंदी के चक्कर में। हमेशा वो यही बोलेगा कि यार मैंने भी हिंदी इंग्लिश तैयारी करने की कोशिश की थी, मैं नहीं कर पाया, मैं अखबार पढ़ता था, मैं ये करता था, मैं वो करता था, पर वो कभी ये नहीं बताएगा कि उसने क्या उसकी कमी थी, ठीक है। वो कभी अपनी कमी नहीं बताएगा, वो हमेशा आपको डिमोटिवेट करेगा कि यार कमी मेरे में नहीं थी, एग्ज़ाम में थी, वो हमेशा आपसे ये बोलेगा, ठीक है। तो ए, कमी हम में नहीं है, ठीक है, कमी हमारी सोच में आ जाती है, ठीक है। हम सोच को हटा के इंग्लिश हिंदी कुछ नहीं होता यार। देखो मेन हमारी डिपेंड करता है कि हमारी मेहनत कैसी है, ठीक है। अगर हम मेहनत अच्छी कर रहे हैं तो हमें फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा कि हम गांव से हैं, ठीक है। ये लोगों की सोच है कि यार गांव में रहने वाला क्रैक नहीं कर सकता, गांव में रहने वाला कुछ नहीं कर सकता, ssc तो बिल्कुल क्रैक नहीं कर सकता। मैंने ऐसे ऐसे लोग भी देखे हैं जो गांव में रहकर पहले अटैम्प्ट में उन्होंने सीजीएल क्रैक करा और इंटरव्यू की पोस्ट पाई है, ठीक है। ना कोई कोचिंग ना कुछ, बस खुद पढ़ाई की और उन्होंने पहली बार में ही ssc या बैंक का क्रैक किया एग्ज़ाम, ठीक है। और देखिए वहाँ पर लोगों का ये कहना काम होता है कि यार तू गांव में रह रहा तू नहीं कर पाएगा, ठीक है। अगर उनकी सुनने बैठे तो कभी कुछ नहीं कर पाओगे, तो उनकी मत सुनो, ठीक है। अपने दिल की सुनो कि मैं क्या चाहता हूँ। अगर मैं गांव में रह के कर सकता हूँ तो गांव में रह के करो, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आप गांव में नहीं कर पा रहे, आप शहर में आ रहे हो तो आप शहर में आओ, ठीक है। तो एक चीज़ अपने दिमाग में ये डाल लो कि यार सोच बदलो अपनी, ठीक है। जगह बदलने से कुछ नहीं होगा, तुम कितनी भी जगह बदलते रहो पर अगर तुम्हारी सोच नहीं बदली ना, कुछ नहीं कर पाओगे। इसलिए सोच बदलो, जगह नहीं, ठीक है।
उसके बाद जो हमारी तीसरी मिथ है, ठीक है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही मैंने देखा है आजकल बहुत ही फैली हुई है कि यार हर कोई अपने जो फेलियर को छिपाने के लिए बड़े बड़े बहाने बनाता है। अब बहाने कैसे कैसे हैं, देखिए ये पहला बहाना, भाई यार हमारा सिलेक्शन नहीं होगा, क्यों? ssc में सब सेटिंग्स होता है, ठीक है, वहाँ सब सेटिंग्स होता है यार, वहाँ बिना पैसे कुछ नहीं होता, जिसकी जान पहचान है उसी का होगा, हमारा नहीं होगा। तो ऐसा कुछ नहीं है यार, अगर तुम नंबर अच्छे लाओगे तो क्यों नहीं होगा। देखिए कट ऑफ अगर तुम्हारी 130 जा रही है और तुम 150 160 ला रहे हो, क्यों नहीं होगा सिलेक्शन, ठीक है। तो ये मत सोचो कि यार सब सेटिंग्स होता है, ठीक है, तुम्हारे नंबर नहीं आ रहे तो उसका भी तो कोई रीज़न है ना। आंसर शीट वो तुम्हें दिखाते हैं, ये नहीं कि आंसर शीट नहीं दिखाते, आंसर शीट दिखाते हैं, यार तुमको नहीं करके आ रहे तो तुम्हारा नहीं हो रहा, ठीक है। तो ये मत सोचो कि सब सेटिंग्स होता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। उसके बाद यार कट ऑफ का बड़ा झंझट होता है, ठीक है। कभी कोई कहता है यार 350 थी पिछले साल, इस बार तो हमारी यार 420 चली गई कट ऑफ, ठीक है। फिर 2014 में 426 चली गई कट ऑफ, फिर इस, इस बार कोई कह देगा यार 450 चली गई कट ऑफ, चार सौ उनचास गई है कट ऑफ। तो कट ऑफ किस लिए ज़्यादा जा रही है? कट ऑफ इसलिए ज़्यादा नहीं जा रही कि यार यहाँ पर पैसा दे के कट ऑफ बढ़ाया जा रहा है। कट ऑफ इसलिए ज़्यादा जा रही है क्योंकि आजकल गवर्नमेंट में इतना लोगों का वो हो गया ना कि यार मुझे गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए। तो चाहे बीटेक वाला हो, चाहे एमबीए वाला हो, चाहे कोई भी हो, सबको गवर्नमेंट जॉब चाहिए ना। तो वो भी एग्ज़ाम देने आ रहे हैं, और जब वो एग्ज़ाम देने आ रहे हैं तो भाई वो हार्ड वर्किंग होते हैं। बीटेक में आपको पता है कि 8 सेमेस्टर 40 एग्ज़ाम, पता नहीं क्या क्या होता है वहाँ पे, तो उनको मेहनत की आदत होती है तो वो मेहनत करते हैं, ठीक है। इस वजह से क्या है, कट ऑफ इतना हाई जा रहा है, ठीक है। तो ये मत सोचो कि यार कट ऑफ का बहाना नहीं, कट ऑफ तुम भी मेहनत करो तुम्हारा भी हाई जाएगा, ठीक है। मेहनत कोई बड़ी चीज़ नहीं है। हम ये नहीं कह रहे कि आपसे कि आप 12 घंटे पढ़ो, 10 घंटे पढ़ो या 50 घंटे पढ़ो, ऐसा कुछ नहीं है। बस जितना भी वक्त पढ़ो ना, पूरे मन से पढ़ो। ये नहीं कि आप पढ़ रहे हैं पर आप अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहे हैं, मोबाइल में लगे हैं, व्हाट्सअप लगा रहे हैं, फेसबुक चला रहे हैं, यूट्यूब चला रहे हैं, तो ये मत करो, ठीक है। पढ़ाई के सिर्फ पढ़ाई करो, पढ़ाई होने के बाद आप वीडियोस देख सकते हैं, जो देखना वो देखिए। स्टडी की पढ़ाई कर रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं तो पढ़िए, पर हर वक्त ये नहीं कि आप पढ़ रहे हैं तो आपका ध्यान कहीं और होना चाहिए, कहीं और ध्यान नहीं होना चाहिए, ठीक है। और एक और जो मिथ है वो क्या है कि यार ssc वाले करप्ट होते हैं, ठीक है, वहाँ पर सिर्फ पैसे से सिलेक्शन होता है, सारे लोग चीटर हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये सब बकवास है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये मत सोचो कि वहाँ पर सब पैसे से होता है, पैसे से नहीं होता, ठीक है। उसके बाद जो हमारा फोर्थ मिथ है कि यार हम बीटेक वालों से कैसे कंपेयर कर पाएंगे, ठीक है, कि बीटेक वाले और एमबीए वाले हमसे मैथ से आते हैं, हम नॉन मैथ से हैं, ठीक है, और वो इनको उतनी मतलब नॉलेज होती है मैथ से। तो आपने कभी सीजीएल का एग्ज़ाम देख देखा है? उसकी मैथ और बीटेक की मैथ में कोई भी मेल नहीं है, बिल्कुल अलग आती है, ठीक है। यहाँ पर क्या मायने रखता है, यहाँ पर सिर्फ ट्रिक्स और एक्यूरेसी मायने रखती है, स्पीड और एक्यूरेसी मायने रखती है। बीटेक वालों को तो एक्स की वैल्यू पुट करके आंसर करना आता है यार, वहाँ पर तुम जाओगे डिफ्रेंसिएशन, इंटीग्रेशन ये सब देखोगे, मैं भी बीटेक वाला हूँ, मुझे पता है वहाँ की मैथ का यहाँ की मैथ से कोई, हाँ मैं एक चीज़ ये कह सकता हूँ कि चलो यार कैलकुलेशन से थोड़ा सा इफेक्ट पड़ता है कि हाँ यार उनकी लिखने की स्पीड अच्छी होती है क्योंकि उन्हें लिखना पड़ रहा होता है तो उनकी लिखने की स्पीड अच्छी है, पर एक्यूरेसी और मेथड्स उन्हें नहीं पता होते, ठीक है। मैंने भी जब स्टार्ट किया था शुरुआत में तो मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि यार यहाँ की मैथ बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो मैंने स्टार्ट <coughs> सॉरी तो मैंने भी स्टार्टिंग से ही पढ़ना स्टार्ट किया था, ये नहीं कि मुझे सब कुछ पहले से आता था। तो ऐसा कुछ नहीं है कि भाई मैथ बीटेक वाला है तो उसकी मैथ अच्छी होगी या इंग्लिश अच्छी होगी, ऐसा कुछ नहीं है। बीटेक वाले की इंग्लिश बोलने में बहुत अच्छी होती है, पर ग्रामर में आ गया, कॉमन एरर्स में आ गया, एंटोनिम सिनोनिम्स आ गया, वो उसको नहीं याद होते, ठीक है। मैं तो कह रहा हूँ कि बीटेक वाले की इंग्लिश ग्रामर वगैरह और ज़्यादा बेकार होती है क्योंकि वो ग्रामेटिकल चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करता ही नहीं था अपनी बीटेक में, ठीक है। तो ये सब मिथ हैं, इनमें ये सब सिर्फ कहने की बातें हैं, ठीक है। तो मैं और एक है कि यार रैंक से ही मेहनत आएगी, ठीक है, डिग्री मायने नहीं रखती, ठीक है। तुम सोचो कि यार मेरे डिग्री में सिर्फ पचास परसेंट आए और मैं कहाँ से मेरी रैंक आ जाएगी, कोई मायने नहीं रखता यार। मैं पचास परसेंट वाले बंदे टॉपर आते हुए देखे हैं, ठीक है। तो मेहनत काम आती है और मेहनत ही तुम्हारी रैंक दिलाएगी, तो मैं डिग्री से मतलब नहीं है, डिग्री तुम्हारी कैसी भी हो, मेहनत, बीटेक की डिग्री हो चाहे बीकॉम की डिग्री हो चाहे बीए की डिग्री, मैं कह रहा हूँ चाहे आर्ट साइड के होम साइंस की डिग्री क्यों ना हो, अगर तुमने मेहनत करी है ना तो तुम बीटेक के टॉपर से ज़्यादा नंबर ला सकते हो, ठीक है। तो ये सारी मिथ हैं, तो ये सब बकवास होती हैं, ठीक है। तो अपना हंड्रेड परसेंट दो, बस तोड़ दो यार, फोड़ दो, बस यही सोचो कि जीतना है, हमें एक रैंक चाहिए, एक रैंक हमारी है वहाँ पे, ठीक है। और बस यही सोचो। और जो भी कोई कुछ कहे कि यार अगर नहीं हुआ तो, बहुत लोग होते हैं यार वो कहते हैं कि यार नहीं हो पाया तो क्या करोगे, नहीं का तो यहाँ पर है ही नहीं, तो तो अपनी लाइफ में कभी लाओ नहीं कि ठीक है, इफ़ बट से मेरा कोई नाता ही नहीं है, मेरी डिक्शनरी में इफ़ बट है नहीं मेरी, ठीक है, मेरी डिक्शनरी में, उनको इग्नोर करो, ठीक है। वो लोग कहते हैं उनका काम होता है डिमोटिवेट करना, और आप कभी भी देख लेना आपको वही लोग ज़्यादा सीख देंगे जिन्होंने कभी तैयारी करी ही नहीं है, ठीक है। इसलिए इग्नोर मारा करो, अपना फोकस पूरा का पूरा सिर्फ तैयारी पे रखो, ठीक है, कि मुझे तैयारी करनी है, ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, अभी सिर्फ तीन महीने बचे हैं और फोर्थ महीने की स्टार्टिंग से सीजीएल के एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे, तो यही वक्त है जो आपका है, ठीक है। अगर आप तीन महीने से अभी भी स्टार्टिंग करते हैं तो आपका एग्ज़ाम निकल जाएगा, बस आपकी स्ट्रेटजी किस टाइप की होनी चाहिए वो मायने रखती है, ठीक है। मैं एक तीन महीने की स्ट्रेटजी के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, मुझे लग रहा है कि मुझे बजा बनाना चाहिए क्योंकि बहुत ज़रूरी है। पर एक ही चीज़ आपसे कहना चाहूँगा कि फोकस, ठीक है, फोकस अपना रखिए एग्ज़ाम की तरफ, ठीक है। ये मत सोचिए कि यार मैं ये हूँ मैं वो हूँ, कोई मायने नहीं रखता यार। लोगों ने जो स्ट्रीट लाइट्स के नीचे पढ़ पढ़ के आज वो राष्ट्रपति बने, चाय बेच बेच के लोग मोदी बन गए यार, ठीक है। ओबामा भी कोई बड़ा अमीर आदमी नहीं था, अगर ओबामा की बात करें वो भी बहुत छोटा था, ठीक है। इंडिया टीवी के रजत शर्मा वो भी यार छोटी सी घर में रहते थे, खाने को खाना नहीं मिलता था। तो अगर आप जितने छोटे ना, मैं तो एक चीज़ जानता हूँ कि आपको जितना दबाया जाए आप उतनी तेज़ी से निकल कर आएंगे, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि यार वो न्यूटन का थर्ड लॉ कि जिसको जितना अपोज करते हैं ना वो उतना ही तेज़ी से निकल के आता है। तो अगर आप जितना जी नीचे दब रहे हैं आप उतनी ही तेज़ी से निकल कर आएंगे, मेरा यकीन मानिए, ठीक है। जितनी मेहनत करेंगे उतनी ज़्यादा सक्सेस मिलेगी, ठीक है। तो कभी ये मत सोचिए कि यार मैंने नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। अपना गिव अप कभी मत दीजिए। और एक चीज़ हमेशा याद रखिए कि strength is life and weakness is death, ठीक है। यार जो आपकी स्ट्रेंथ है ना वही आपकी ज़िंदगी है। वीकनेस अगर आप में आ गई तो आप समझ लीजिए आपकी डेथ हो गई। और लास्ट में सिर्फ एक ही चीज़ इतना कहना चाहूँगा जो मुझे लगता है कि यार मेहनत इतनी खामोशी से करो ना कि सफलता शोर मचा दे, ठीक है। तो बस यही अपने दिल में रखिए और तैयारी करिए, ठीक है। फिर मिलेंगे एक नई ऐसी ही कुछ वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thanks for watching and Vande Mataram.